हे गाइस, देखो BSE लिमिटेड एक कंपनी है, कंपनी है, ऐसे तो आप एनएससी BSE में कंफ्यूज मत होइएगा प्लीज़। देखो एनएससी है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, BSE भी है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, लेकिन BSE लिमिटेड एक यहाँ पर इस कंपनी को आप खरीद भी सकते हो, समझ रहे हो, आप इसका शेयर्स को खरीद सकते हो, बाय कर सकते हैं। उस कंपनी का नाम देख सकते हो BSE लिमिटेड, है कि नहीं। 1959 रुपीज़ के आसपास देखने को मिल जाएगा। आज के डेट में लगभग 1.3% के आसपास भागा है। पिछले 5 दिनों में ये स्टॉक देखो एक बार तो बहुत तेज़ भागा था ये स्टॉक, यहाँ पर देख सकते हो लगभग 6-7% के आसपास भागा था, 7% के आसपास ये स्टॉक भागा था। खबर क्या आई थी कि ये कंपनी Bonus देने वाला है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने डिसाइड किया Bonus देने के लिए, इस हिसाब से ये स्टॉक बहुत तेज़ भागा। और पहले अगर आप देखोगे तो पिछले एक साल में लगभग इसने दो सौ ढाई सौ परसेंट का रिटर्न दे रखा। अगर गिरावट को हटा दें तो लगभग ढाई सौ तीन सौ परसेंट का तो रिटर्न दे ही रखा। आपके सामने यहाँ पर देखोगे तो आपको पता चल जाएगा, देख सकते हैं, है कि नहीं। ये आपको बताया जा रहा है गिरावट के बाद यहाँ पर देखो कोई भी चीज़, ये कोई भी कंपनी हो स्टॉक मार्केट में, उसका आप लगभग जो कंफर्म इन्फॉर्मेशन कहाँ से ले सकते हो। अब किसी ने बताया या फिर किसी और ने कुछ और बता दिया, किसी और ने कुछ और बता दिया, आप कंफर्म नहीं हो पा रहे हो और आपको लगभग कंफर्म पता करना है, तो आपको क्या करना है, देखो आपको एनएसई के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है। ऑफिशियल वेबसाइट पे जाने के बाद आपको क्या करना है कि देखो कंपनी के बारे में यहाँ पर आपको सर्च मारना है। यहाँ पर आप जैसे ही सर्च मारोगे यहाँ पर कंपनी के बारे में, और सर्च मारने के बाद यहाँ पर देखो आपको कंपनी इन्फॉर्मेशन में आ जाना है। देखो ये रहता है कंपनी इन्फॉर्मेशन, इसमें आप जैसे ही क्लिक करोगे ना यहाँ पर, तो नीचे में देखो बोर्ड मीटिंग वगैरह यहाँ पर देख सकते हो, कॉर्पोरेट एक्शन क्या लिया है, बोर्ड मीटिंग में क्या है, वो सारी चीज़ आपको बताई जाएगी। जैसे कि यहाँ पर देखोगे तो फाइनेंशियल रिजल्ट, कंपनी ने फाइनेंशियल रिजल्ट बोला है 8 फरवरी को। साथ साथ में देखोगे तो लगभग यहाँ पर Bonus के लिए भी बताया गया, Bonus के लिए भी बताया गया। आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर बताया जा रहा है to consider proposal for the issue of bonus share, यहाँ पर देख सकते हो Bonus शेयर के लिए लगभग आपको कब 8 फरवरी को आपको पता चल जाएगा यहाँ पर, समझ लो। और फाइनेंशियल रिजल्ट भी है, तो कंपनी का अच्छा खासा रिजल्ट होगा तभी Bonus देने की कोशिश करें। और उसके बाद यहाँ पर देखोगे कॉर्पोरेट एक्शन होता है, कॉर्पोरेट एक्शन में बताया जाता है कि Bonus मिल गया कि आपको Bonus कितना में कितना मिलने वाला है, वन इस टू वन का, वन इस टू टू का, वन इस टू फोर का, ये स्प्लिट मिलने वाला है तो कितना इस टू का मिलने वाला है, समझ रहे हो। तो ये आपको वो इन्फॉर्मेशन निकाल के देगा। और डिविडेंड मिलने वाला तो कितना रुपए का डिविडेंड मिलने वाला है, रुपए में बताएगा, दस रुपये का, पचास रुपये का, सौ रुपये का, पाँच रुपये का, बीस रुपये का, वो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको बताई जाती है। तो डिविडेंड अगर देखो तो यहाँ पर कंपनी ने कई बार डिविडेंड दे रखा है, डिविडेंड, डिविडेंड, बाय बैक, मतलब कंपनी ने खुद का शेयर 2019 में खुद ही ने खरीदा था। फिर देखो यहाँ पर डिविडेंड वगैरह, फिर देखो यहाँ पर लगभग डिविडेंड वगैरह, कंपनी हर बार डिविडेंड दे रही है, हर बार कंपनी डिविडेंड दे रही है। जब भी कंपनी को बेनिफिट होता है हर बार आपको देती है, और छोटा मोटा डिविडेंड नहीं देती है कंपनी, अच्छा खासा ही आपको डिविडेंड निकाल के देती है यहाँ पर अगर आप देखना चाहोगे तो, है कि नहीं है। तो लगभग एक दो बार अगर आप डिविडेंड वाले शेयर भी ढूंढ रहे हो तो ये स्टॉक्स मुझे लगता है कि अच्छा है डिविडेंड के हिसाब से। और कंपनी बीच बीच में बाय बैक वगैरह भी लाता रहती है, मतलब कंपनी खुद के शेयर को खुद खरीदती है। देखो 2019 में कंपनी ने अपना शेयर को बाय बैक किया था, अब 2019 से अभी उसका वैल्यू अगर देखते हैं यहाँ पर देखो 26 जुलाई को बताया जा रहा है, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, ये रहा आपके सामने, सही है, ये ट्वेल्व जुलाई है, यहाँ पर देखो ट्वेंटी सिक्स के आसपास देखने को मिल जाएगा, ट्वेंटी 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 वन है, चलो मान लेते हैं कोई दिक्कत की बात नहीं, दो तीन दिन ऊपर नीचे होगा, सही है। तब ये शेयर का प्राइस केवल सिक्स हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़ के आसपास ही रहता था। कंपनी वालों ने खुद का शेयर और खरीदा, लोगों से खरीदा, लोगों को बोला कि भाई देखो मेरा शेयर का प्राइस लगभग सिक्स हंड्रेड रुपीज़ के आसपास चल रहा है, सही है, मैं आपको एट हंड्रेड रुपीज़ दूंगा यहाँ पर, आप मुझे ये शेयर दे दो। नहीं तो एक और कंडीशन होता है कि भाई देखो यहाँ पर, यहाँ पर क्या होता है कि किसी न किसी तरीके से जितने भी शेयर होल्डर्स होते हैं उनको अच्छे खासे प्रपोजल दिए जाते हैं प्रॉफिट में और उनसे शेयर खरीद लिया जाता है। अब उसके बाद देखो जब से कंपनी ने बायबैक दिया था उसके बाद एक तगड़ा गिरावट देखने को मिला था। कितना परसेंट का गिरावट था? लगभग पचास परसेंट का गिरावट था, पचास परसेंट का गिरावट था, देख सकते हो। और पचास परसेंट के गिरावट के बाद जब स्टॉक भागा तो लगभग स्टॉक देखोगे तो लगभग पाँच सौ परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया। तो ये एक झोल था, समझ रहे हो ना, बस लोगों को थोड़ा सा बहकाने के लिए, थोड़ा सा डराने के लिए कि भाई कंपनी वाले ने बायबैक किया, बेच दो बेच दो, सारा माल बेच दो बेच दो। अब कंपनी वाले ने डराया और डराने के बाद उनका माल लगभग उनसे कम दामों में खरीदा, लेकिन उनको लगा कि भाई हमने तो ज़्यादा दाम में बेच दिया और ऊपर से स्टॉक गिर भी रहा है। प्रमोटर्स वालों को पता है कि ये लॉस तो हो रहा है, फिफ्टी परसेंट का लॉस है, लेकिन ये लॉस हमने खुद ही लिया है, अपनी मर्जी से लिया है और लगभग ये जानबूझ के लिया है ताकि लगभग यहाँ जो फिफ्टी परसेंट का लॉस है यहाँ पर एक और जीरो लगा दिया जाए, फिफ्टी परसेंट के लॉस में एक और जीरो लगा दिया जाए, तब हो जाएगा फाइव हंड्रेड परसेंट का प्रॉफिट। समझ में आई बात यहाँ पर? तो ये एक अच्छी मतलब स्ट्रेटजी होती है स्टॉक मार्केट में, कंपनी लोग बेनिफिट उठाते हैं ऐसे। यहाँ पर म्यूचुअल फंड वालों ने अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई वगैरह, भी यहाँ पर जितने लोगों को अच्छा लगा कि हाँ भाई ये कंपनी के बेनिफिट देने वाला है तो उन्होंने अपनी हिस्सेदारी बढ़ा दी और फॉरेन पोर्टफोलियो वालों ने अपनी हिस्सेदारी घटा दिया। यहाँ पर सबकी अपनी अपनी मर्जी होती है भाई सबका। और उसके बाद अगर आप देखोगे नेट प्रॉफिट डायरेक्ट डायरेक्ट है ये नेट प्रॉफिट जो आपको क्वार्टर ऑन क्वार्टर ऑन बताया जा रहा। तो पहले कंपनी के पास देखोगे तो लगभग पहले 35 करोड़ का प्रॉफिट था, फिर 19 करोड़, फिर 20 करोड़, तो यहाँ से यहाँ गिरावट हुआ था 2020 में, आपको पता ही है। और तो उसके बाद फिर देखोगे तो लगभग काफ़ी अच्छा जंप मारा और लगभग वापस कंपनी 45 करोड़ के प्रॉफिट में आ गई, मतलब पिछले प्रॉफिट से भी इस बार काफ़ी अच्छा प्रॉफिट किया है। तो यही होता है, अच्छी कंपनी अगर गिर भी जाती है ना तो टेंशन वाली बात नहीं होती है, वापस वो आपको फिर रिटर्न लाकर दे देती है यहाँ पर। तो अब लोग पूछेंगे भाई कितने में कितना Bonus देने वाला है, एक के बदले दो तीन चार पाँच दस, तो मैं आपको बोलूँगा ये लगभग आने वाले दिनों में आपको पता चलेगा, कॉन्क्रीट आने वाले दिनों में ही पता चलेगा, तो थोड़ा वेट कीजिए। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं हो तो अपना demat account एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आप N S C, B S E, mutual fund कुछ भी खरीद सकते हो। जो चार्जेस वगैरह होता है बहुत छोटा होता है भाई, demat account तो bilkul free, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना demat account वगैरह ओपन कर सकते हैं।